माला का निर्णय करना तंत्र में एक बहुत ही आसान काम है। अगर आपको पता हो तो आपकी साधना या आपकी सिद्धि कन्फर्म मानिए। आप जिस संकल्प के साथ मंत्र का जाप कर रहे हैं, लेकिन क्या वह संकल्प कब आपका पूरा हुआ? नहीं हुआ। उसके पीछे कारण होता है कि हम छोटी-छोटी गलतियां करते हैं और उन्हीं गलतियों में से एक है माला का निर्णय। जब भी आप किसी मंत्र का चयन करते हैं या कोई संकल्प लेते हैं तो मंत्र के हिसाब से या आपके संकल्प के हिसाब से ही आप माला का चयन करें। जैसे कि वशीकरण में पुष्टे में मूंगा की माला या हीरा या मणि की माला का उपयोग किया जाता है। वैसे ही विद्वेषण और उच्चाटन में घोड़े के दांत की माला कही जाती है, लेकिन वो संभव नहीं है क्योंकि जानवरों की माला का उपयोग करना गलत है, अकृत्य है और कानून के खिलाफ भी है। वैसे सौ प्रकार की कामनाओं के लिए मणिशंख या कमलगट्टे की माला बनानी चाहिए। अब कमलगट्टी की माला से धन का आगमन होता है या मणिशंख की माला से भी धन का आगमन होता है। वैसे सबसे शुद्ध रूद्राक्ष की माला कही गई है और ये बहुत ही फलदायी है। रुद्राक्ष एक फल होता है और इस फल से जो बीज निकलते हैं उनको पिरो करके माला बनाया जाता है। रुद्राक्ष की माला बहुत ही शुभ होती है और बहुत ही फलदायी और लाभकारी होती है। उसके बाद स्फटिक मणि की माला भी होती है। सरस्वती प्राप्त करने के लिए स्फटिक मणि, मुक्ता या फिर रुद्राक्ष की माला से जप किया जाता है, जिससे आपके घर में धन का आगमन होता है, वाक सिद्धि प्राप्त होती है। जैसे कि सरस्वती बीज मंत्र एम है, ओम एम नमः। अगर इस मंत्र का जाप करना हो तो आप स्फटिक या रुद्राक्ष की माला से जप करें। वैसे आपको अगर हनुमान जी को प्रसन्न करना है तो मूंगे की माला, वैसे ही तुलसी माला होती है। तुलसी माला भी बहुत ही शुद्ध होती है। किसी भी शांति क्रम में आप तुलसी माला या फिर रुद्राक्ष की माला से आप जप कर सकते हैं। तो माला का चयन करना बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय है। और जब भी आप हवन करें या हवन के पहले जाप करें, उसमें जब भी माला का उपयोग करें तो माला का निर्णय आपके मंत्र के प्रभाव, आपके संकल्प और आपके कर्म के हिसाब से करें, तभी आपको उसमें सफलता प्राप्त होगी।